प्रभाकर जब बंगाल की चुनाव हो गए उसके बाद ममता बैनेर जी ने जिस तरीके से अपने को पेश करने की कोशिश की थी ऐसा लगा था जैसे कि वो अपने आपको प्रधान मंतरी पत के लिए तैयारी कर रही और उसमे कोई गलत भी नहीं है लेकिन जो कोशिश होनी च माश्ट्रिय राजनीती में कि अगर कोई है ऐसा जो भाजपा को मात दे सके तमाम संसाधन और ताकत के बावजूत तो ममता ही है तो एक उम्मीद जगी थी उन्होंने दिल्ली के दोरे किये थे कई नेताओं से मिली थी अलग-अलग मुलाकाते की थी तब लगा था कि अभी काफी समय है चुनाओ में अगले करीब तीन साल का समय है तो कुछ हो सकता है लेकिन वही पिछली बार भी ममता ने आपको याद होगा ब्रिगेट परेड मैदान में विपक्ष के नेताओं की बहुत बड़ी रैली की थी दोहजार उन्नीस के लोग सबा चुनाओं के पहले लेकिन मुझे लगता है हलाकि मितिस कुमार हो ममता बनर जी हो यह लोग कहते तो है कि मुझे परधान मंतरी नहीं बनना है मुझे विपक्ष को एक जूट करना है लेकिन कथनी और करनी में अंतर दिखता है मुझे लगता है सब लोग परधान मंतरी बनना तो चाहते हैं इस का दस है. ममता पनर जी ने शुरूआत की थी, कॉंग्रेस नेताओं से मिली थी, सुनिय गांधी से मिली थी, उसके बाद फिर अचानक पता नहीं क्या समिकरन भदले कि फिर आके कॉंग्रेस का ही घर खोदने में लग गई, ममता पनर जी पुर्वत्तर में में घाले, त्रिपुरा, फिर गोवा में, कॉंग्रेस को ही तोड़ने लगी, चंडिगर, यूपी में कॉंग्रेसी नेताओं को अपने पाले में करने लगे और दूरियां बढ़ गई, फिर मम्ता ने भी गहर कॉंग्रेस, गहर भाजपा का नारा दिया, ल उनके इनक्टिव होने का कारण क्या है, क्या CBI एंफोस्मेंट के डंडा चल रहा है, वो डर गई है, या फिर अगर प्रधान मंतरी बनना भी चाहती है, अगर उनके इच्छा है, तो बिना सारे विपक्स को एक जुट लाए, एक साथ लाए हो, तो नहीं हो, संभव नहीं ह कर सकती है, तो क्या मजबुरी उनकी दिखाई पड़ती, क्यों नहीं कोशिश कर रही है, अतकालिक तो कारण ये था कि उस समय कई मंतरी उनके करीबी फंस गहे थे, CBI के जाल में जो सिक्छक भरती घोटाला हुआ था, उस कारण ममता अपना घर समालने में, कुनबा समालने में जुद गई, जो डैमेज कंट्रोल होना था, हटाना था, ये करना था, विपक्ष को एक मुद्दा मिला था, इसलिए ममता थोड़ी पीछे हट गई, लेकिन ममता अकेले ही वो रबिन्दना टेगर वाला एकला चलो रहे टाइप में भरोसा करती हैं ज्यादा, तो फिलह अपना घर समालती हैं और अकेले ही बीजेपी से दो-दो हाथ कर रहे हैं, साइद उनको भी समझ में आ गया होगा कि तमाम जो बिखराव हैं, मतबेद हैं, विपक्षी नेताओं के बीच, उनको साइद एक साथ लाके किसी एक आम नाम पर शहमत बनाना मुश्किल है, इस कुमार ने पाला बतला था, तब भी ममता ने कहा था कि अपको लगता है कि उनको निश्क्री कर दिया गया है, ममता को, अब बीच में तो ऐसे भी आरोप लगे थे, जब खासकर उपराश्पती का चुना हुआ था, तब हिमंत विश्व सर्मा और धनकर और ममता की मीटि होई थी डारजिलिंग में, उसके बाद ऐसे आरोप लगे थे कि ममता के समर्थन के बद्ले, सी बी आई को धिला कर दिया जाएगा, को सुस्ट कर दिया जाएगा, खासकर अभी से एक बनर जी और उनकी पत्नी के खिलाब जो मामले चल रहे हैं, अवैद कोईला, खनन और त करते हैं, चुपी साध है और अपने पत्ते उन्होंने खोले नहीं है, और फिलाल पुर्वत्तर में, त्रिपुरा और मेघाले में ममता का ज्यादा ध्यान है, क्योंकि वहाँ वो अपने पाउं जमाने की कोशिश कर रहे हैं, कि तेल निकल जा, वो धारी देखती रह जाए सत्य हिंदी का एप डाउलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर